हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। तो इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि Free Fire में आप किसी भी membership को कैसे purchase कर सकते हैं, कैसे उसे खरीद सकते हैं। जैसे कि यहां पर आप देखिए, Free Fire में टॉपअप के अलावा एक membership का भी सेक्शन है, जहां पर आप weekly membership ले सकते हैं, मंथली ले सकते हैं। और इसमें जो diamond है ना, ये टॉपअप के कंपैरिजन में ज़्यादा मिलता है। मतलब टॉपअप करोगे तो कम diamond मिलेगा, लेकिन उतना ही पैसे में अगर आप membership लेते हो तो इसमें आपको ज़्यादा diamond मिलता है। तो आज इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ ये membership क्या होता है, कितने टाइप का होता है, कैसे आप इसे purchase कर सकते हैं, इसको लेने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन गाइस, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आ रहे हैं तो पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए। Free Fire के ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो अभी हम membership को खरीदने के लिए यहाँ पर टॉपअप वाले सेक्शन पे जाते हैं और यहाँ पर आप देखो अस्सी रुपये का अगर आप टॉपअप करते हो तो आपको हंड्रेड diamond मिलता है। लेकिन वहीं पर अगर आप membership लोगे तो यहाँ पर पचास रुपये में आपको नब्बे diamond मिल रहा है। मतलब वहाँ पर अस्सी में सौ मिल रहा था, यहाँ पर पचास में आपको नब्बे मिल जा रहा है। तो बहुत बड़ा आपका इसमें फ़ायदा मिल रहा है। तो सिंपल सा यहाँ पर इन दोनों में डिफरेंस ये होता है membership और टॉपअप में कि अगर आप टॉपअप लेते हो तो अस्सी रुपये में आपको हंड्रेड diamond तुरंत का तुरंत मिल जाता है, उसमें कोई लेट वगैरह नहीं होता। लेकिन membership लोगे तो membership अलग-अलग टाइप के होते हैं। पहला तो ये weekly lite हो गया, मतलब हफ्ता वाला हो गया, एक हफ्ते का membership रहेगा और ये एक हफ्ते का बड़ा वाला membership है। और यहाँ पर आप जो देख रहे हो ये मंथली वाला, ये पूरे एक महीने का membership है। तो इसमें जो यहाँ पर देखो आठ सौ में पच्चीस सौ diamond मिलेगा बोल रहा है मंथली membership में। तो ये जो है आपको तुरंत नहीं मिलने वाला, पूरे एक महीने में आपको थोड़े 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 करके दिए जाएंगे, एक एक दिन करके। आपको यहाँ पर क्लेम करना पड़ेगा उसे रोज़ Free Fire ओपन करके। और वीकली वाले में एक हफ्ते तक आपको यहाँ पर अभी मैं वीकली को ही purchase करने वाला हूँ। तो यहाँ पर बीस diamond तो हम इसको purchase करेंगे तो तुरंत हमको मिल जाएगा, लेकिन बाकी का जो diamond है वो सात दिन तक रोज़ दस दस diamond दस दस diamond करके मिलता जाएगा। तो अभी हम इसको purchase करने के लिए सिंपली यहाँ पर क्लिक करते हैं। किसी भी membership को purchase करने से पहले एक बात को आप अच्छे से समझ लो, वो है subscription. यहाँ पर देखो ये चेक करने का भी दिया है, अनचेक भी आप इसे कर सकते हो। आप चाहो तो subscription भी ले सकते हो इसके साथ में, और subscription नहीं भी ले सकते हो। देखो यहाँ पर इसके बारे में इन्फॉर्मेशन लेने के लिए इसमें क्लिक करोगे ये क्वेश्चन मार्क वाले में तो इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, और इसको चेक करके ऐसे बाय करोगे ना तो यहाँ पर भी इन्फॉर्मेशन आ जाता है। इन दोनों का एक ही मतलब है कि अगर आप subscription ये जो membership है इसको ले रहे हैं तो अगर आप subscription को चेक कर देते हैं तो इसका मतलब ये है कि जैसे आपका एक हफ्ते का membership खत्म होगा उसके बाद जो नया membership है फिर से वही एक हफ्ता वाला फिर से ऑटोमेटिकली आपके अकाउंट से पैसे काट लिए जाएंगे और ऑटोमेटिकली ये जो आपका membership है फिर से आ जाएगा। मतलब आपको अगले बार उसे खरीदना नहीं पड़ेगा, हर हफ्ते हर हफ्ते आपके अकाउंट से पैसे कटते जाएंगे और ये जो membership है ये आपके में आते जाएगा। अगर मंथली वाले लोगे तो ऐसे ही मंथली मंथली में पैसा कट जाएगा। इसका यही सिंपल सा मतलब होता है। तो अगर आप ऐसा कुछ चाहते हैं तो आप इसे चेक करके रखो, बाकी तो मैं इसे अनचेक ही करता हूं क्योंकि मुझे हर महीने Free Fire में टॉपअप नहीं करना है। इसके अलावा ये भी है कि अगर आप मान लो चेक करके कर देते हैं टॉपअप तो उसे कैंसिल भी किया जा सकता है। यहाँ पर देखो मैनेज subscription करके ऑप्शन है, गूगल प्ले स्टोर में जाके इसे कैंसिल भी किया जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, एक हफ्ता खत्म होने वाला रहेगा, आप कैंसिल कर सकते हो। उसके लिए मैं वीडियो बनाने वाला हूँ अलग से। तो अभी मैं सिंपली इसके ऊपर पचास रुपये वाले में टैप करता हूँ और उसके बाद यहाँ पर आपको पेमेंट के ढेर सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अब देखो यार, ये वीडियो थोड़ा डिटेल वाला है ना, तो मैं छोटा-छोटा शॉर्ट में तो बता नहीं सकता, काम की चीज़ है तो इसको समझना आपके लिए ज़रूरी है। यहाँ पर पेमेंट के आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेगा, आपको पता ही है। तो मैं यहाँ पर अभी डेबिट कार्ड के जरिए करने वाला हूँ, डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड, तो इसमें मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा जहां पर आपको कार्ड नंबर डालने के लिए बोला जाएगा। तो देखो आप यहां पर क्रेडिट कार्ड का भी यूज़ कर सकते हो, डेबिट कार्ड का भी यूज़ कर सकते हो। डेबिट कार्ड का मतलब एटीएम कार्ड को ही डेबिट कार्ड बोला जाता है। जैसे आप कोई सा भी बैंक, बैंक अकाउंट खुलवाते हैं, उसमें आपको एटीएम से पैसा निकालने के लिए कार्ड दिया जाएगा, उस कार्ड को ही हम डेबिट कार्ड बोलते हैं। उसी का नंबर्स को आपको डालना पड़ता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मेरा डेबिट कार्ड है। आपको यहाँ पर जो सोलह अंक का नंबर दिख रहा है इसको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर एक नया फीचर भी आया है स्कैन कार्ड का। अगर आप स्कैन करते हो कार्ड को कैमरे के जरिए तो फिर वो जो है पूरा स्कैन हो जाएगा, नंबर वगैरह ऑटोमेटिकली आ जाएगा। यहाँ पर आप एम एम वाई वाई में देख रहे हो, इसमें आपको ये वाला डालना है, मतलब एक्सपायरी डेट कितने साल बाद आपका जो आ, ये जो कार्ड है वो एक्सपायर हो जाएगा। उसके बाद आपको नया purchase करना पड़ेगा। और सी वी वी में आपको पीछे का जो तीन नंबर होता है उसको आपको डालना पड़ता है। और फिर यहाँ पर आप कार्ड होल्डर नेम में अपना नेम डाल दीजिए, जो भी आपका डेबिट कार्ड का नेम है। और उसके बाद आप यहाँ पर अपना स्टेट सेलेक्ट कीजिए। फिर ये जो पूरा काम है ये प्रोसेस हो जाएगा, सेव कार्ड में करके आप पेमेंट कर सकते हैं। तो चलो अभी मैं इन्फॉर्मेशन डाल के आगे का प्रोसेस करता हूँ। एंड अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं पेमेंट हमारा सक्सेसफुली हो चुका है। और मैं यहाँ पर इसको कट करता हूँ। फिर यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग हो रहा है और membership हमने ले लिया है। अभी हमें बीस diamond भी मिल गया। और उसके बाद यहाँ पर देखो एक्टिव दिखा रहा है, छः दिन चार घंटा बचा हुआ है। फिर सभी चलो हम यहाँ पर देखते हैं। हाँ, यहीं पर हमको क्लेम करने का भी ऑप्शन आ जाएगा। और यहाँ पर आप जो नीचे में देख रहे हैं यही है क्लेम करने का। देखो अभी मैंने इसको टैप किया तो क्लेम दिखा रहा है, और इसके बाद अगले दिन मैं इसको टैप करूंगा तो ये भी मुझे मिल जाएगा। ऐसे करके ये लाइन के बाद मिलते जाएगा, यहाँ तक मुझे मिलेगा, इसके बाद आगे का नहीं मिलेगा। तो ऐसे करके ये जो है हमें मिलता जाएगा। तो इस टाइप से आप जो है membership ले सकते हैं, कोई सा भी ले लो। आ, बाकी अगर आप यहाँ पर मतलब टॉपअप कर रहे हो तो उससे अच्छा membership लो, इसमें फ़ायदा रहता है, इसमें ज़्यादा diamond मिलता है। यहाँ पर देखो ऊपर में डब्लू करके दिखा रहा है, मैंने weekly membership अब ले लिया है, तो ऊपर में यहाँ पर weekly membership का ऑप्शन दिखा रहा है। तो अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और भी ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।